नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। यह लोकतंत्र की खूबसूरती ही है कि यहाँ राजा और एक आम आदमी बिल्कुल बराबर है। और इस विधानसभा चुनाव में यदि आपको इसका सबसे अच्छा उदाहरण देखना हो तो आप विंध्य क्षेत्र के रीवा जिले की सिरमौर विधानसभा की तरफ रुख कर सकते हैं, जहां राजा की लड़ाई एक वनवासी से है और खौफ इतना है कि चुनावी मैदान पर पूरा राज परिवार उतर पड़ा है। आइए दिखाते हैं आपको ये स्पेशल रिपोर्ट। सिरमौर विधानसभा सीट पर चुनाव जीतने के लिए राज परिवार गांव की गलियों में खाक छान रहा है। आदिवासी नेता से खतरा इतना ज्यादा है कि महाराज, महारानी, युवराज, युवरानी और राजकुमारी को चुनाव प्रचार में दिन रात एक करना पड़ रहा है। कुल मिलाकर मुकाबला रोचक और दिलचस्प हो गया है। लोकतंत्र के महापर्व विधानसभा चुनाव में मुकाबला एक गरीब आदिवासी का रियासत के राजा से है। राज परिवार चुनाव जीतने के लिए गांव की गलियों में खाक छान रहा है। आदिवासी नेता से हार का खतरा इतना ज्यादा है कि महाराज, महारानी और युवराज, युवरानी और राजकुमारी को चुनाव प्रचार में दिन रात एक करने पड़ रहे हैं। रीवा जिले के सिरमौर विधानसभा सीट में मुकाबला रोचक और दिलचस्प मुकाबला है। बघेलखंड की सबसे बड़ी रीवा रियासत ने 450 वर्षों तक हुकूमत चलाई। राजतंत्र के अंत के बाद प्रजातंत्र में भी राज परिवार की हिस्सेदारी रही। महाराजा मार्तंड सिंह ने इस विरासत को आगे बढ़ाते हुए पुष्पराज सिंह विधायक और मंत्री बने। अब इस रियासत के युवराज विधायक दिव्यराज सिंह को भाजपा ने सिरमौर विधानसभा से अपना प्रत्याशी बनाया है। वहीं कांग्रेस ने बड़ा दांव लगाते हुए राम गरीब वनवासी को मैदान में उतार दिया। लिहाजा एक तरफ क्षेत्र के आदिवासी अपने अपने नेता को जिताने के लिए प्रचार प्रसार कर रहे हैं, तो वहीं युवराज दिव्यराज सिंह को जिताने के लिए महाराजा पुष्पराज सिंह, महारानी युवरानी वसुंधरा सहित पूरा राज परिवार मैदान में उतर गया। सतपाल महाराज के आने की भी सूचना है। शाही परिवार के जो सदस्य नहीं पहुंचे वो डिजिटल माध्यम से प्रचार कर रहे हैं। अभिनेत्री राजकुमारी मोहिना सिंह उत्तराखंड से वीडियो मैसेज भेज रही हैं। उनके ससुर यानी उत्तराखंड के पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज प्रचार के लिए आने वाले हैं, जबकि दिव्यराज सिंह का ससुराल नगर उतारी झारखंड से शाही राज परिवार आकर सिरमौर में जमा हुआ है। दिव्यराज सिंह सिरमौर से लगातार दूसरी बार से विधायक हैं। 2013 की विधानसभा चुनाव में दिव्यराज सिंह ने राजनीति के राजकुमार विवेक तिवारी और 2018 में विवेक तिवारी की पत्नी अरुणा तिवारी को हराया था, लेकिन इस बार एक आदिवासी से मुकाबला चुनाव को दिलचस्प बना रहा है। राजमहल को छोड़कर राजा रानी गांव की गलियों में घूम रहे हैं और जनता से वोट की अपील करते दिखाई पड़ रहे हैं। दिव्यराज सिंह का मानना है कि रियासत जनता की थी, तब भी उनके पूर्वजों ने सेवा की और अब वह सेवा कर रहे हैं।
दिव्यराज विकास के मुद्दे पर चुनाव के मैदान में हैं। वहीं राम गरीब वनवासी मानते हैं कि यह राजा और आदिवासी के बीच की लड़ाई नहीं, यह विचारधारा की लड़ाई है। अकेले सिरमौर नहीं बल्कि विंध्य की 30 सीटों पर परिणाम बदलने के लिए उन्हें आला कमान ने मैदान में उतारा है। राम गरीब का दावा है कि उनकी जीत होगी और भाजपा की हार होगी।